दिल्ली के जालसाज ने आईफोन सस्ते में देने का झांसा देकर भोपाल के व्यापारी से 22 लाख रुपए ठग लिए। पीड़ित व्यापारी ने लोन लेकर उसे पैसा दिया था। जालसाज ने व्यापारी का भरोसा जीतने के लिए पहले 16 आईफोन उसे सस्ते में दिए। इसके बाद व्यापारी से एडवांस में 22 लाख रुपए ले लिए। जब फोन नहीं पहुंचे तब ठगी का पता चला। हबीबगंज पुलिस मामला दर्ज कर जांच कर रही है। सस्ते में आईफोन देने का झांसा देकर 22 लाख रुपए ठगे गए हैं। एएसआई मनोज यादव ने बताया कि अयोध्या बाईपास पर रहने वाले अजय आहूजा की हबीबगंज के 10 नंबर मार्केट में मोबाइल फोन और एसेसरीज की दुकान है। जनवरी में अपने एक दोस्त के जरिए अजय की मुलाकात दिल्ली के महिपालपुर के रहने वाले मिलन सिंह वनत से हुई। मिलन ने उसे बताया कि वो मोबाइल फोन बेचने का काम करता है। इस पर पीड़ित ने उससे अलग अलग समय पर करीब 16 आईफोन खरीदे। 20 जनवरी को मिलन ने बताया कि उसे एप्पल कंपनी की फ्रेंचाइजी मिल गई है और अब वो सस्ते दाम पर आईफोन दिलवा सकता है। आर्थिक स्थिति खराब होने के बाद भी अजय ने किसी तरह लोन लेकर मिलन को पहले 15,000, फिर 4 लाख और फिर दो बार में 7,50,000 रुपए दिए। इस तरह उसने 21,80,000 रुपए मिलन सिंह को दे दिए। पैसे मिलने के बाद मिलन सिंह फोन देने में टाल मटोल करने लगा। उसने कई दिनों तक कोई कॉल नहीं किया। अजय के दबाव बनाने पर उसने 40,000 रुपए वापस कर दिए, लेकिन आईफोन नहीं दिए। आरोपी के पैसे या फोन देने में आनाकानी करने पर अजय को उस पर शक हुआ और वो दिल्ली पहुंचा। पता चला कि मिलन एक छोटे से किराए के कमरे में रहता है। उसके पास एप्पल कंपनी की कोई फ्रेंचाइजी नहीं है। उसके पास एप्पल कंपनी की कोई फ्रेंचाइजी नहीं है। इस बीच मिलन लगातार पैसे लौटाने में टाल मटोल करता रहा। पीड़ित अजय ने भोपाल लौटकर हबीबगंज थाने में आरोपी मिलन सिंह के खिलाफ ठगी का मामला दर्ज करवाया। पुलिस की जांच में सामने आया कि आरोपी मूलतः गुजरात का रहने वाला है।